नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं spu update YouTube channel. Mumbai में कोरोना की दूसरी लहर अभी नियंत्रण में आई ही थी कि तीसरी लहर शुरू होने की आहट दिखने लगी है। रविवार को Mumbai में कोरोना के मरीजों की संख्या 500 के करीब पहुंच गई है, जबकि रविवार को केवल दो लोग की मौत हुई है। पिछले सप्ताह दूसरी लहर में आए काबू के बाद कोरोना मरीजों की संख्या 200 के नीचे आ गई थी। राज्य में चार हज़ार सत्तावन नए मरीज मिले हैं, वहीं Maharashtra में सड़सठ मरीजों की मौत हुई है। आज यह पहली बार है जब राज्य में मौत का आंकड़ा सौ के नीचे आया है। रविवार को Mumbai में कोरोना के चार सौ छियानवे मरीज मिले, जबकि दो सौ सैंतीस मरीज ठीक होकर घर चले आए। कोरोना की दूसरी लहर की चेतावनी को देखते हुए बीएमसी ने टेस्टिंग भी बढ़ा दी है। तीसरी लहर को देखते हुए रविवार को बीएमसी कमिश्नर इकबाल सिंह चहल ने महानगर पालिका अधिकारियों को जांच का दायरा बढ़ाने का निर्देश दिया था। उन्होंने कोरोना मरीजों का टेस्टिंग और ट्रेसिंग बढ़ाने की जरूरत बताया। दोस्तों, टेस्टिंग के जरिए ही कोरोना महामारी पर अंकुश लगाया जा सकेगा। Mumbai में रविवार को कुल तिरालीस हजार एक सौ सत्रह लोगों की जांच की गई, जिसमें दोस्तों चार सौ छियानवे लोग कोरोना संक्रमित पाए गए। राहत की बात है कि कोरोना से मौत की संख्या में भारी कमी आई है। पिछले सप्ताह तक कोरोना मरीजों की संख्या 200 से 300 के बीच थी। एक सप्ताह बाद यह संख्या 500 के करीब पहुंच गई है। कोरोना की दूसरी लहर शुरू होने के समय भी यही ट्रेंड देखा गया था। एक ही सप्ताह में मरीजों की संख्या में तीन गुना की वृद्धि हो गई, जिससे लग रहा है कि तीसरी लहर का आगाज हो चुका है। तो दोस्तों, कोरोना के नियमों का पालन करिए, मास्क और सैनिटाइजर का इस्तेमाल करिए, अपनी बारी आने पर वैक्सीनेशन जरूर करवाएं। ऐसा ना हो कि जो सारी चीज़ें शुरू की गई है फिर से बंद करनी पड़े, फिर से लॉकडाउन लगाना पड़े। दोस्तों, Maharashtra Mumbai की सभी ताज़ा खबरें पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों में भी शेयर करें। धन्यवाद।